साथियों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर हार्दिक अभिनंदन और स्वागत है। देखिए, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे जो 23 जुलाई 23 जुलाई को जो फर्स्ट शिफ्ट में जो पेपर हुआ था लेवल वन का, लेवल वन, तो उसका साइकोलॉजी है और साइकोलॉजी के सारे प्रश्नों के उत्तर आपके सामने पेश किए जा रहे हैं और सभी सटीक उत्तर हैं। एक दो क्वेश्चन में थोड़ा कन्फ्यूजन है, बाकी सभी के उत्तर आपके सामने पेश हो रहे हैं, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। देखिए, पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न है इसमें देखिए आप, निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति समायोजन को बढ़ावा देती है? जो बढ़ावा देती है विक्षिप्त भय और चिंता से मुक्त, विक्षिप्त भय और चिंता से मुक्त, ये अगर आपका आंसर लगाया है तो ये बिल्कुल करेक्ट सही है आपका। अगला क्वेश्चन है दूसरे वाला, प्रतिभाशाली बालक के लक्षण क्या हैं? जो प्रतिभाशाली बालक के लक्षण हैं उनको आपको देखना है, तो इसका सी आंसर हो जाएगा। दूसरा और चौथा, दूसरा चौथा मतलब जिज्ञासा और अतिसक्रियता इनके अंदर पाई जाती है प्रतिभाशाली बालकों में, ये बिल्कुल राइट उत्तर है इसका। अगला क्वेश्चन है, ये देखिए, बुद्धि लब्धि के लिए निम्नलिखित फॉर्मूला किसने दिया था? देखिए, आप लोगों को पता होगा, अगर ये केवल, अगर यहाँ से सौ नहीं होता तो ये स्टर्न का हो जाता, लेकिन इसमें सौ लिखा हुआ है तो ये इसका करेक्ट आंसर है, टर्मन का उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सृजनात्मकता मुख्यतः किससे संबंधित है? तो सृजनात्मकता मुख्यतः किससे संबंधित है? यह है अपसारी चिंतन से। बहुत अच्छा प्रश्न है। अभिसारी अगर वो देता प्रतिभाशाली तो अभिसारी चिंतन हो जाता इसका, तो ये हो जाएगा अपसारी चिंतन, एकदम राइट उत्तर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है पांचवा, सीखना व्यवहार में उत्तर उत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया, काफी सरल परिभाषा है और यह है स्किनर की। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है और प्रश्न नंबर छः है, कक्षा दो की छात्रा सृष्टि को अध्यापिका ने मूल गणित विषय के सवाल करवाए। अगले दिन उसने बाजार में सामान खरीदने के उपरांत दुकानदार द्वारा की गई योग की गलती को चिन्हित करके सही करवाया। यह अधिगम कौन से प्रकार का अधिगम है? तो ये आपको देखना होगा, छठवां है तो ये एक प्रकार का सकारात्मक अधिगम है। कैसा होगा? सकारात्मक अधिगम का स्थानांतरण है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सात, सातवां जो प्रश्न है, एक व्यक्ति में एक समय में एक समय पर दो विपरीत इच्छाओं का होना, तो वो हो जाएगा द्वंद्व। क्या हो जाएगा? द्वंद्व। तो ए आंसर हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला प्रश्न है, रवि का बुद्धि परीक्षण इंगित करता है कि वह औसत से लेकर के औसत से अधिक बुद्धिमत्ता की श्रेणी में आता है। हालाँकि पढ़ने, हालाँकि पढ़ने, वर्तनी, सामाजिक विज्ञान और सामाजिक विज्ञान और विज्ञान में उसके ग्रेड बहुत कम हैं, उसके गणित के ग्रेड काफ़ी अधिक हैं। तो रवि की इस लेखन विधि, लेखन कौशल में अच्छा है, रवि में अधिक संभावना पाई जाएगी। तो ये आठवां आंसर, आठवां क्वेश्चन है और आठवां क्वेश्चन का उत्तर हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर है सी, डिसलेक्सिया पढ़ने संबंधी विकृति पाई जाएगी कि इसमें पढ़ने का कहीं उल्लेख नहीं है। अब देखिए आगे नौवां क्वेश्चन है और नौवां क्वेश्चन को आप अच्छे से देखेंगे तो आप समझ पाएंगे। देखिए नौवां प्रश्न, नौवां प्रश्न क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से उदाहरण का चयन कीजिए जो आंतरिक अभिप्रेरणा को दर्शाता है। जो आंतरिक अभिप्रेरणा को दर्शा रहा वो आपको उत्तर देखना है नौवें में। तो देखिए इसमें कह रहा कि वंदना परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए कठोर परिश्रम कर रही है जिससे वह अपने माता-पिता से उपहार प्राप्त कर सके। एक ये है, उर्मिला फटाफट गृह कार्य समाप्त कर रही है क्योंकि गृह कार्य समाप्त करके वह टीवी देख सकेगी। इला बहुत सारी पुस्तकें पढ़ रही है क्योंकि वह जिसे जिले में प्रथम स्थान प्राप्त करके विद्यालय का नाम जिला स्तर पर रोशन करना चाहती है। तो डी वाला ऑप्शन है, मेघा अपने अपने परियोजना कार्य के लिए विभिन्न स्रोत तलाश रही है क्योंकि वह नई जानकारी प्राप्त करने में रुचि रखती है। तो साथियों ये इसका इम्पोर्टेंट हो जाएगा, डी आंसर करेक्ट सही है, कोई संदेह और कोई परेशानी की बात नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन नहीं किया? अधिगम के संबंध में बात कर रहा है तो स्किनर ने अधिगम में अपना सिद्धांत दिया है, थॉर्नडाइक ने दिया, कोहलर ने दिया, लेकिन बी एस ब्लूम का कोई संबंध अधिगम के सिद्धांतों से नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस सिद्धांत को पुनर्बलन का सिद्धांत भी कहा जाता है? तो इसमें से क्रिया प्रसूत अधिगम का सिद्धांत है जो स्किनर का है। स्किनर ने पुनर्बलन बताए हैं, चार प्रकार के पुनर्बलनों का उल्लेख भी किया है स्किनर ने। तो अगला क्वेश्चन हो जाएगा बारहवां, आर टी ई अधिनियम 2009 के अनुसार शिक्षकों के लिए प्रति सप्ताह काम के निर्धारित घंटे हैं, तो वो हो जाएगा पैंतालीस, फोर्टी फाइव, तो इसका सी आंसर हो जाएगा। इसके बाद में निम्न में से कौन सा एक उत्तम परीक्षण की विशेषता से भिन्न है, जो उसकी विशेषता नहीं है, ये कहना चाहता है, भिन्न पूछ रहा है। तो देखिए विश्वसनीयता, वैधता और वस्तु वस्तुनिष्ठता ये सब होते हैं, लेकिन अभी क्षमता नहीं होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, विद्यार्थी केंद्रित पाठ्यक्रम में निम्नलिखित सबसे महत्वपूर्ण कौन रहता है? तो बच्चा रहेगा, यानी शिक्षार्थी। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है पंद्रहवां, बार बार बच्चों को सजा से बचने, बार बार बच्चों को सजा से बचने या इनाम पाने के लिए सीखने की गतिविधियों में संलग्न होने के लिए कहना क्या दर्शाता है? तो ये जो क्वेश्चन है इसे आप अच्छे से एक बार देख लीजिए। ये प्रश्न नंबर पंद्रह है, पंद्रह में रखा है, डी आंसर होगा इसका। क्या होगा? आप अच्छे से अपना उत्तर मिला लेना, डी करेक्ट आंसर है। बच्चों की प्राकृतिक रुचि और सीखने में शामिल होने की जिज्ञासा, जिज्ञासा को कम करता है ये, ये इसका उत्तर है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्रियात्मक अनुसंधान का अर्थ है, जो क्रियात्मक अनुसंधान का जो अर्थ है वो क्या है? सोलह, सोलह में दे रखा है इसमें, सोलह का है सी।
कौन सा है? एक शोध जिससे तत्काल समस्या को हल किया जा सके, बिल्कुल राइट आंसर है ये। एनसीएफ 2005 के अनुसार एक शिक्षक की भूमिका होनी चाहिए सुविधादाता के रूप में, फैस यानी जो फैसिलिटेटर होते हैं सुविधादाता के रूप में इनका काम है। अगला क्वेश्चन है अठारहवां, मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होता है? तो मैं आपको उत्तर ही बता देता हूँ, मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होता है अठारहवें का, तो ये हो जाएगा सीखने की कठिनाई और समस्या का निदान करने के लिए, ये इसका सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है नाइनटीन, उन्नीसवां क्वेश्चन है, एक चिंतनशील शिक्षा कक्षा कक्ष में ऐसी परिस्थिति उत्पन्न करता है कि छात्र छात्र व्याख्यान सुन सके, कक्षा कक्ष में शिक्षक के व्याख्यान के नोट्स ले सके, कक्षा कक्ष में अनुशासन बनाए रखे और छात्रों और शिक्षकों में पारस्परिक अंतःक्रिया को प्रोत्साहन मिल सके। तो आंसर नंबर उन्नीस है, तो इसका सही और सटीक आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है, तो आपको पता लग गया होगा, इसका आंसर ए हो जाएगा बीस में। और अगला क्वेश्चन है twenty one, twenty one question है, ये आप देख लीजिए, थोड़ा सा मिलान वाला क्वेश्चन है और अच्छा भी प्रश्न है। देखिए जो ट्वेंटी वन जो क्वेश्चन है वो मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ थोड़ा सा। ट्वेंटी वन वाला क्वेश्चन जो है इक्कीसवां, तो इसका उत्तर हो जाएगा ए। क्या होगा? ए होगा। अपने अच्छे से मिला लेना और इसमें दिख रहा होगा आप लोगों को समीप दूरभाषी दिशा जो सिर से जो है वो है, इससे मैच करेगा वो डी से। शरीर के केंद्र से बाहर की ओर वृद्धि, सिर पदमुख सिद्धांत है वो सिर से पैरों की ओर है, तो इसमें ए हो जाएगा। और अंतर्वैयक्तिक भिन्नता जो है तीन में हो जाएगा बी, बी हो जाएगा, तो ये हो जाएगा भिन्न बच्चों यानी भिन्न विभिन्न बच्चे भिन्न भिन्न दर से बढ़ते हैं। और जो डी वाला ऑप्शन है और ये इसका हो जाएगा सी, इस तरह से, तो ये इसका राइट आंसर है ए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है बाईसवां। बाईसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? तब होता है या होती है जब परिपक्वता और अनुभव के कारण मनुष्य में क्रमबद्ध और प्रगतिशील परिवर्तन होते हैं। तो ये कब होती है? तो आंसर नंबर बाईस का ट्वेंटी टू का हो जाएगा विकास। विकास तब होता है या होती है जब परिपक्वता और अनुभव के कारण मनुष्य में क्रमबद्ध और प्रगतिशील परिवर्तन आते हैं, तो ये विकास है हंड्रेड परसेंट। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी बचपन की विशेषता नहीं है? देखिए अनुकरण होता है बचपन में, खिलौने की आयु होती है, सवाल करने की आयु होती है, बिल्कुल छोटा बच्चा सवाल करता रहता है, बार बार पूछता रहता है ये क्या पापा, ये क्या चाचा। तो इस तरह क्या कि प्राक टोली आयु, देखिए प्राक टोली आयु इसका उत्तर होना चाहिए नाइन्टी फीसदी, लेकिन इसमें थोड़ा कन्फ्यूजन है कि सभी विशेषताएँ बचपन की हैं। प्राक टोली आयु इसका उत्तर हो सकता है नाइन्टी परसेंट, आप इसका इंतजार कर सकते हैं।
आंसर की आने तक का। अगला क्वेश्चन है चौबीसवां, प्रकृति एवं पोषण विवाद निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? संबंधित है, चौबीसवां क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर, तो इसका उत्तर हो जाएगा ए, आनुवांशिक वातावरण का। तो ये बिल्कुल ठीक उत्तर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रश्न नंबर पच्चीस, कितना है? पच्चीस है, और इसका आंसर क्या होगा ये आप देखना थोड़ा सा। निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन असत्य हैं? असत्य की बात कर रहा है, और असत्य कौन कौन से इसमें? तो इसमें यह समझना जरूरी नहीं है कि प्रत्येक बच्चा अद्वितीय है। बच्चा एक विकृत पूर्ण रूप पर, यानी बच्चा एक, एक बच्चा एक एकीकृत पूर्ण रूप के पूर्ण के रूप में विकसित होता है। और इसका एक दे रखा है, विकास के एक पहलू में किसी समस्या की दूसरों को प्रभावित करने की संभावना होती है, और विकास एक अनुक्रमिक प्रक्रिया है। तो साथियों इसका हो जाएगा ए और बी और सी, तीनों उत्तर सही हैं इसके। और इसके बाद में अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, स्कूल को व्यक्तिगत भिन्नता का ध्यान रखना चाहिए क्योंकि, छब्बीसवां प्रश्न है, देखिए इसको, इसका आंसर हो जाएगा समझने के लिए छात्र, समझने के लिए कि छात्र सीखने में समर्थ या असमर्थ क्यों हो रहे हैं, ये अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाएगा और ये ठीक भी है। ट्वेंटी सेवन है, सोलह वर्ष की आयु का बच्चा बुद्धिलब्धि परीक्षण में पचहत्तर अंक प्राप्त करता है तो उसकी मानसिक आयु क्या होगी? तो ये हो जाएगा डी, बारह वर्ष हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बारह वर्ष। निकाल के देख लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और ये बारह ही उसका उत्तर है। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट है, इसमें दे रखा है कि प्रत्येक व्यक्ति का कार्य निश्चित योग्यता का प्रतिबिंब होता है। किसी विशेष कार्य को करने में व्यक्ति अपनी समस्त मानसिक योग्यताओं में से कुछ को प्रदर्शित रूप में चुनाव कर लेता है, यह सिद्धांत है। तो ये थॉमसन का है, प्रतिदर्श सिद्धांत थॉमसन का है, ये बिल्कुल राइट उत्तर है इसका, आपको कंफ्यूजन है वो निकाल देना दिमाग से। निम्न, निम्न में से कौन सी व्यक्तित्व मापन की प्रक्षेपी विधि है? देखिए प्रक्षेपी विधि के बारे में बात कर रहा है ये, तो इसका उत्तर हो जाएगा डी, बिल्कुल राइट आंसर है डी इसका। कथानक संपर्तन परीक्षण, कथानक संपर्तन परीक्षण जो टेट होता है, थर्मेटिक अफर्मेटिक टेस्ट होता है, इसे टेट बोलते हैं, T A T TAT, thematic affirmative test. ये लेवल टू में भी आया था और इसमें भी आया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बालकों की बुद्धि लब्धि होती है 140, तो 140 इसका बी आंसर हो जाएगा। तो साथियों आपके कितने उत्तर सही बैठ रहे हैं आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएँ, और आपके लिए इसके बाद में हम अ, अगले अ, वीडियो में मैथमेटिक्स का अ, वीडियो आपको देने वाले हैं, उसके बाद हिंदी का भी वीडियो आपके सामने आने वाला है। थैंक यू साथियों, धन्यवाद।